हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे option trading के एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि option trading करते समय हमें सही से stoploss और टारगेट कैसे लगाना चाहिए। क्योंकि दोस्तों आप में से बहुत सारे ऐसे बिगिनर भाई लोग हैं ना, तो option trading करते हैं बट सही से stoploss और टारगेट नहीं लगा पाते हैं, इस वजह से उनका option trading के अंदर लॉस हो जाता है। तो आपको सही से stoploss कैसे लगाना है और सही से टारगेट कैसे लगाना है, भैया मैं उंगली रख रख कर बताऊंगा, आपको सारी चीज़ें एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगी। और जिस तरीके से मैं बताऊंगा, अगर इस तरीके से आप लोग stoploss और टारगेट को लगाएंगे ना, तो option trading में लॉस करने से भी बचे रहेंगे और जब भी आप ट्रेडिंग करेंगे तो ट्रेडिंग में आपको अच्छा खासा मुनाफा भी होगा। और हाँ, केवल मैं आपको यहाँ पर stoploss और टारगेट लगाना नहीं बताऊंगा, बल्कि यहाँ पर मैं सही जगह पर एंट्री कैसे करना है और सही जगह पर एग्जिट कैसे करना है ये भी बताऊंगा। और हाँ भैया, stoploss और टारगेट लगाने का मैं एक तरीका नहीं बल्कि दो यूनिक तरीका बताने वाला हूँ और ये सबसे यूनिक है और सबसे अच्छा है। मैं जब भी ट्रेडिंग करता हूँ तो मैं खुद इसी तरह से stoploss और टारगेट को लगाता हूँ। तो मेरी जो पर्सनल स्ट्रेटजी है ना, वो अब आपको एक एक करके मिलने वाली है, तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा। और हाँ भैया, मैं आप लोग के लिए ना इतना मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ ना, आप खुद देख सकते हैं कि रात के ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर आए और मैं रात के ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो ये वीडियो शूट करते करते ना रात के दो ढाई बज जाएंगे और एडिट करने में, इसको अपलोड करने में सुबह के पाँच बज जाएंगे। तो आपको जितना सरल लगता है कि एक वीडियो बनाने में कम टाइम लगता होगा ना, तो भैया उतना कम टाइम नहीं लगता है। एक वीडियो को सही से बनाने में ना सात से आठ घंटे लगते हैं। तो इसलिए यार आपका भी फर्ज बनता है कि हर वीडियो को बिना कहे आप लोग लाइक कर दिया करो। भैया पता है, आपका एक लाइक ना हमें दिल से मोटिवेट करता है और बहुत ही हमें हिम्मत मिलता है ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो आप लोग के लिए बनाने के लिए। तो अगर अभी तक लाइक नहीं किया है ना, तो भैया दिल से लाइक कर दीजिए। और हाँ, अगर आप लोग option trading को बिल्कुल बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हो ना, तो अभी भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को ना अपने दोस्तों तक, रिश्तेदारों तक शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल के ऊपर जुड़ पाए और हमें सिखाने में भी आप लोग को मज़ा आए। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और शेयर कर दीजिए। तो चलिए अभी हम चलते हैं भैया सीधे चार्ट के ऊपर और यहाँ पर मैं आपको अपनी पर्सनल स्ट्रेटजी बताता हूँ कि हम कैसे stoploss और टारगेट को लगाते हैं। तो चलिए अभी हम चार्ट के ऊपर चलते हैं।
तो दोस्तों stoploss और टारगेट को कैसे लगाया जाता है अब हम आपको स्क्रीन के ऊपर चलकर बताएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो भैया, ये निफ्टी का चार्ट है, ठीक है, ये है निफ्टी का चार्ट। आप चाहे जिसमें भी ट्रेड कर रहे हो, चाहे निफ्टी का चार्ट हो, चाहे बैंक निफ्टी का चार्ट हो, चाहे फिन निफ्टी का चार्ट हो, चाहे मिड कैप का चार्ट हो, आप इसी तरह से हर एक चार्ट पर अपना stoploss और टारगेट लगा सकते हो। चाहे किसी में भी ट्रेडिंग करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यही स्ट्रेटजी सेम चारों चार्ट में काम करेगी। तो अभी आप देख रहे हो ना, यहाँ पर मैं एक इंडिकेटर को लगाया हूँ, तो हमें यहाँ पर सिग्नल दिया है कि यहाँ पर अभी बाई करना है। तो भैया इस इंडिकेटर का नाम है सुपर ट्रेंड इंडिकेटर। इससे हम फाइंड करते हैं कि कहाँ पर हमें बाई करना है और कहाँ पर सेल करना है। तो अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो आपको तीन से चार चार्ट को देखना चाहिए। तो इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाया हूँ कि कैसे हमें ट्रेडिंग करते समय सुपर ट्रेंड इंडिकेटर को देखकर ट्रेड लेना चाहिए। तो यहाँ पर देखो, जैसे ही हमें सुपर ट्रेंड इंडिकेटर यहाँ पर सिग्नल दिया बाई करने के लिए, तो यहाँ पर मैं बाई कर लिया। और किस लिए दिया यहाँ पर, कॉल ऑप्शन को बाई करने के लिए, ठीक है। तो मान लीजिए जब हमें सिग्नल देता है बाई करने के लिए तो यहीं पर हम बाई कर लेते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए भैया यहाँ पर हम बाई कर लिए, अब हमारा stoploss और टारगेट कितना बड़ा होना चाहिए तो भी जानना बहुत जरूरी होता है। तो एकदम सरल तरीका है, जहां पर हम बाई किए हैं उस कैंडल स्टिक के बाएं तरफ वाला जो कैंडल स्टिक होगा ना, उसके नीचे वाला उसका लोएस्ट हमारे stoploss होता है। ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा तरीका है। जैसे भैया यहाँ पर हम बाई किए, ठीक है, इस कैंडल स्टिक में ये वाला सिग्नल दिया यहाँ पर सुपर ट्रेंड इंडिकेटर, और यहीं पर हम कॉल ऑप्शन बाई कर लिए। तो अब हमें करना क्या है कि इस कैंडल स्टिक के बाएं साइड वाले कैंडल स्टिक को देखना है। तो इस कैंडल स्टिक के बाएं साइड वाला कैंडल स्टिक कौन है, ये रेड वाला कैंडल स्टिक है। तो इस रेड वाले कैंडल स्टिक का जो ये लोएस्ट पॉइंट रहेगा, जो शैडो रहेगा, ध्यान से समझिएगा, कैंडल स्टिक का ये बॉडी नहीं भैया, कैंडल स्टिक का शैडो, ठीक है, कैंडल स्टिक का ये जो शैडो है यहाँ पर हमारे stoploss हो। और मान लीजिए ये हमारा stoploss हो गया, बट हमारा टारगेट कितना बड़ा होगा इसको जानने के लिए ना हमें एक टूल का इस्तेमाल करना होगा, और इस टेक्निकल टूल का नाम है लॉन्ग पोजीशन। अब भैया ये लॉन्ग पोजीशन कहाँ से आ गया, देखिएगा एकदम लास्ट तक ध्यान से देखिएगा भैया, आपको सब कुछ समझ में आएगा। क्लास फोर फाइव का बच्चा रहेगा वो भी समझ जाएगा, तो आप भाई आप तो युवा हैं, ठीक है। अभी ध्यान से समझिए, जो टूल की हम बात करें लॉन्ग पोजीशन ना, तो आपको यहाँ टूल वाले सेक्शन पर मिल जाएगा, ठीक है। जैसे दो बार यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो लिख दिया, एक सॉरी यहाँ पर नहीं, यहाँ पर, ठीक है। दो बार जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखो लिख दिया है लॉन्ग पोजीशन, ठीक है। अब लॉन्ग पोजीशन के ऊपर भैया हम क्लिक कर देते हैं।
अब देखो जैसे ही हम लॉन्ग पोजीशन के ऊपर क्लिक किए तो यहाँ पर ऐसा एक सिंबल बनकर आ गया है। तो हमें इसको कुछ नहीं करना है, हम जहाँ पर भी ट्रेड लिए हैं ना वहाँ पर बस ऐसे एक बार आपको क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पर जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा यहाँ पर stoploss और टारगेट लग गया है। देखिएगा ये अभी प्रॉपर ढंग से नहीं लगा है, इसको एकदम प्रॉपर ढंग से हमें लगा। तो प्रॉपर ढंग से लगाने से पहले एक चीज़ समझिए कि हमारे stoploss कौन है और टारगेट कौन है। तो यहाँ पर ये जो रेड कलर वाला दिख रहा है ना, ये हमारा stoploss होता है, ठीक है। ये देखो हमारा ये stoploss हो गया। पहला तरीका ये stoploss लगाने का कि ये जो कैंडल स्टिक है जहाँ पर मैं बाई किया हूँ उसके बाएं साइड वाला जो कैंडल स्टिक है उसका हमारा लोएस्ट क्या हो जाएगा, stoploss हो जाएगा। लेकिन टारगेट को लगाने के लिए इस टूल का इस्तेमाल करता है। तो ये टूल जो है भैया लॉन्ग पोजीशन है। लॉन्ग पोजीशन में क्या होता है, हमारा जो stoploss होता है ना ये नीचे की साइड में होता है। लॉन्ग पोजीशन तब लगाया जाता है जब हम कॉल ऑप्शन को बाई करते हैं और शॉर्ट पोजीशन तब लगाया जाता है जब हम पुट ऑप्शन को बाई करते हैं। तो ये तो भैया कॉल ऑप्शन का यहाँ पर सिग्नल दिया है इंडिकेटर ने, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लॉन्ग पोजीशन लगा दिए हैं। अब इसका जो ये रेड रेड दिख रहा है ना, अगर ये कैंडल स्टिक यहाँ पर हम बाई किए हैं, ये कैंडल स्टिक चाहे इसके बाद वाला कैंडल स्टिक धीरे धीरे नीचे आ जाता है, यहाँ पर आ जाता है, तो समझो हमारा जो stoploss होगा वो हिट हो जाएगा। लेकिन stoploss के दो गुना बड़ा हमारा टारगेट होना चाहिए, क्योंकि जो हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो होता है उसको भी हमें फॉलो करके चलना चाहिए। तो हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो क्या कहता है, वन इंटू टू, यानी कि अगर हम दस रुपया प्रॉफिट ले रहे हैं तो उसका जो stoploss होगा वो पाँच ही होगा, ठीक है। नहीं समझे, मान लो हम सौ रुपये में बाई किए हैं और हमें दो सौ रुपया प्रॉफिट चाहिए, टोटल हमारा तीन सौ रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा टारगेट हो जाएगा दो सौ रुपया और stoploss कितना होगा, तो यहाँ पर एक बार समझिए पहले ध्यान से। जैसे ये और ये दोनों देख रहे हो, इसका जितना हाइट है उतना ही हाइट इस ग्रीन वाले का है। तो यहाँ पर अभी जितना बड़ा हमारा लॉस है, stoploss है, उतना ही बड़ा हमारा टारगेट है। तो हमें ये एकदम बराबर में नहीं लेना है कि मान लो मैं दस रुपये में बाई कर रहा हूँ, पाँच रुपया हमको प्रॉफिट चाहिए और पाँच रुपया लॉस चाहिए, यानी कि अगर मेरा लॉस होगा तो पाँच ही रुपया बचेगा और अगर मेरा प्रॉफिट होगा तो पंद्रह रुपया हो जाएगा। ऐसा नहीं सोचना है, हमें हमेशा stoploss को छोटा रखना है और अपने टारगेट को बड़ा रखना है। तो टारगेट को बड़ा करने के लिए ना थोड़ा सा इसको मैं एडिट करता हूँ भैया। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको लिखा दिखाई देगा कि रिस्क रिवार्ड रेशियो वन, यानी कि जितना बड़ा हमारा अभी stoploss है उतना ही बड़ा हमारा टारगेट है। तो टारगेट को हमें बढ़ाना है, हमें वन नहीं करना है बल्कि रिस्क रिवार्ड रेशियो में टू कर देना है। तो टू करने के लिए ये जो ग्रीन वाला है ना, ग्रीन वाले को ऐसे खींच कर बढ़ाना होगा। तो ये ऐसे देखो यहाँ पर नहीं बढ़ेगा, इसके लिए ना हमें लैपटॉप का यूज करना पड़ेगा। तो लैपटॉप में हम अभी आपको करके दिखाते हैं, साइड में यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर आपको दिखेगा, ठीक है। तो देखो जैसे यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया, यहाँ पर क्लिक हो गया। थोड़ा सा और साइड में करेंगे क्योंकि हम यहाँ पर बाय किए हैं तो यहाँ तक कम से कम लगाएंगे ताकि इस वाले कैंडल के नीचे आए तो हमारा stoploss हिट हो जाए, ठीक है, और टारगेट मिले तो अच्छा खासा और बड़ा बड़ा मिले। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर हम पकड़ कर इसको थोड़ा सा दाब कर यहाँ पर इस रेड कैंडल स्टिक के पास में ला देंगे। अब देखो हमारा जो stoploss और टारगेट वाला है वो आइकन यहाँ से खिसक कर इस रेड कैंडल स्टिक के आधे तक आ गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको, इस हरे वाले को खींचकर थोड़ा और ऊपर करेंगे जब तक हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो यहाँ पर टू ना हो जाए। तो टू करने के लिए ना यहाँ पर ये जो ऊपर वाला आइकन है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पर करके बता रहा हूँ, वहाँ पर आपको दिखेगा। तो यहाँ पर मैं दाब कर थोड़ा सा ऊपर लेकर जाता हूँ, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और ऊपर, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ से ऊपर लेकर जा रहा हूँ। आप लोग ऐसे मैनेज कर लीजिएगा। चार देखो जब भी आप ट्रेड करो ना तो ट्रेड करने से पहले यानी कि बाई करने से पहले ही सोच लेना है, अगर यहाँ पर मैं भैया बाई करूँगा तो मेरा रिस्क रिवार्ड रेशियो क्या होना चाहिए। अब यहाँ पर देखोगे रिस्क रिवार्ड रेशियो में क्या हो गया, टू, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। अब ये हाइट जो दिख रही है stoploss वाली, ये छोटी सी दिख रही है, लेकिन इसके तुलना में ये जो हमारा टारगेट वाला है भाई, ये डबल दिख रहा है। यानी कि ये बिल्डिंग आपको छोटा दिखाई दे रही है, ये न्यू है, और इसका जो ये है ऊपर वाला बिल्डिंग है, तो बिल्डिंग हमेशा न्यू से ऊंचाई पर होती है। तो इसलिए हमारा stoploss अगर से यहाँ से मान लो हम बाई किए, नीचे आएगा, यहाँ तक अगर आ जाता है तो हमारा यहाँ पर स्टॉप हिट हो जाएगा और हमें लॉस बुक हो जाएगा। और अगर यहाँ से stoploss हमारा हिट नहीं होता है तो टारगेट तो भैया अब हमको बड़वार चाहिए, बड़ा बड़ा चाहिए। तो टारगेट कितना बड़ा होना चाहिए, यहाँ तक होना चाहिए। यहाँ तक आएगा तो हमारा जो रिस्क रिवार्ड रेशियो होगा वो एकदम परफेक्ट होगा। और ये जो इंडिकेटर है ना भैया, ये स्कैल्पिंग के लिए सबसे बेस्ट इंडिकेटर है। यहाँ पर देखिए, ये जैसे ही सिग्नल दिया था, अगर हम बाई किए होते और रिस्क रिवार्ड रेशियो को अपने फॉलो किए होते तो यहाँ तक जाते जाते हमारा प्रॉफिट बुक हो जाना चाहिए।
और हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाता। और हाँ, अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो ना, तो जब तक ट्रेंड का रिवर्सल ना हो तब तक आप ट्रेंड के साथ में बने रह सकते हो और लंबा प्रॉफिट ले सकते हो। तो इंट्राडे ट्रेडिंग में हम ट्रेंड को फॉलो करके कैसे लॉन्ग टाइम तक रह सकते हैं मार्केट में और मार्केट से भैया अच्छा खासा प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं, अगर आप लोग को ये चीज़ सीखना है ना तो कमेंट बॉक्स में भैया कमेंट जरूर करना, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमारा टारगेट मिल गया। ये तो आपने कॉल ऑप्शन के लिए टारगेट और stoploss को लगाना सीखा, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर भैया कॉल ऑप्शन को बाई किया तो यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन को हमने लगाया, stoploss हमारा छोटा रहेगा और टारगेट हमारा दो गुना रहेगा, ठीक है। ये तो था कॉल ऑप्शन के लिए। और option trading के अंदर ना हम पुट ऑप्शन को भी बाई करते हैं। तो पुट ऑप्शन कब बाई करेंगे? जब मार्केट नीचे गिरने वाला रहेगा तब वहां पर हम पुट ऑप्शन को बाई करेंगे। लेकिन पुट ऑप्शन को जब हम बाई करेंगे ना तो वहां पर हमारा stoploss उल्टा हो जाएगा और टारगेट भी उल्टा हो जाएगा। जैसे कॉल ऑप्शन में मार्केट ऊपर जा रही है तो हमारा ये जो टारगेट है ऊपर की साइड में है, लेकिन stoploss नीचे की साइड में है। लेकिन जब हम पुट ऑप्शन को वहीं पर बाई करेंगे ना तो हमारा जो stoploss होगा वो ऊपर की साइड में हो जाएगा और जो टारगेट होगा भैया वो नीचे की साइड में हो जाएगा। तो आप लोग कंफ्यूज मत हो जाइएगा, मैं इसको भी लगाकर आपको दिखा दे रहा हूँ कि जब भी मार्केट डाउन साइड में आया है तो stoploss और टारगेट को कैसे लगाया जाता है। तो दो तरीका यहाँ पर है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर ये तो हो गया। अब हम देखते हैं कि पुट साइड में जब मार्केट आ रहा था तो यहाँ पर stoploss और टारगेट कैसे लगाना चाहिए, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर मैं आ गया हूँ, ठीक है, यहाँ पर अब देखो यहाँ पर एक सिग्नल मिला है हमको भैया, यहाँ पर देखो यहाँ पर हमको सिग्नल मिला है पुट साइड के लिए और ये इंडिकेटर हमें यहाँ पर सिग्नल दिया है, ठीक है। तो मान लीजिए ये इंडिकेटर जब हमें सिग्नल दिया था तो यहाँ पर हम पुट ऑप्शन को बाई करते हैं। कहाँ पर सिग्नल दिया है? यहाँ पर ये सिग्नल दिया है, तो यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं, बाई कर लेते हैं। और stoploss हम कहाँ पर लगाते हैं, तो इस कैंडल स्टिक के बाएं साइड वाला, चाहे आप कॉल ऑप्शन खरीदो चाहे पुट ऑप्शन खरीदो, stoploss अगर आपको कैंडल स्टिक को देखकर लगाना है ना तो जिस भी कैंडल में आप बाई कर रहे हो उस कैंडल स्टिक के बाएं साइड वाला जो कैंडल होता है उसका stoploss हमें, जैसे देखो इसका ये पुट ऑप्शन बाई किए हैं तो इसका stoploss कहाँ पर होगा, ऊपर की साइड में होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये जो इसके बाएं साइड वाला कैंडल स्टिक है इसका शैडो कहाँ पर है, यहाँ तक, तो हमारा stoploss यहाँ तक होगा, ठीक है। और अगर हम कॉल ऑप्शन बाई करते थे तो हमारा stoploss कहाँ होता था, नीचे की साइड में होता था।
जब देखो ध्यान से समझिएगा, जब हम कॉल ऑप्शन को बाई करते हैं तो बाएं वाले कैंडल स्टिक का लोएस्ट हमारा stoploss होता है, लेकिन जब हम पुट ऑप्शन को बाई करते हैं तो बाएं वाले कैंडल स्टिक का टॉप वाला जो शैडो होता है वो हमारा stoploss होता है। समझ गए भैया? जैसे ये पुट ऑप्शन है, पुट ऑप्शन को हमने यहाँ पर बाई किया हुआ है तो इसके बाएं वाला कैंडल स्टिक ये है, इस कैंडल स्टिक का जो टॉप का यहाँ पर शैडो होगा वो हमारा हो जाएगा भैया stoploss. समझ गए इतना? ये तो था कैंडल स्टिक को देखकर कैसे हमें stoploss लगाना है, ठीक है। बट टारगेट को पाने के लिए ना अब हमें यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को लगाना होगा। जैसे हम कॉल ऑप्शन में कौन सा पोजीशन लगाते थे, लॉन्ग पोजीशन, तो पुट ऑप्शन में हम क्या लगाएंगे, शॉर्ट पोजीशन। तो शॉर्ट पोजीशन को भी यहीं से लगाया जाता है। जैसे ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर टूल वाला, तो यहाँ पर दो बार क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखो लॉन्ग पोजीशन आ रहा था, इसके जस्ट नीचे शॉर्ट पोजीशन आ रहा है, तो शॉर्ट पोजीशन के ऊपर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर क्लिक नहीं हुआ क्या यार, या क्लिक देखो यहाँ से हो गया, ठीक है। एक मिनट यहाँ से हम इसको डिलीट कर देते हैं, डिलीट यहाँ से डिलीट कर देते हैं। देखो या कहाँ टच हो जा रहा है भैया, देखो यहाँ पर एक बार हम दो बार डिलीट सॉरी यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन पर लगा दिए। अब यहाँ पर ना, यहाँ पर हम बाई किए तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। अब देखो जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा यहाँ पर stoploss और टारगेट लग गया। एक चीज़ ध्यान से समझिएगा, मैं पहले ही बोला था कि जब हम कॉल ऑप्शन को बाई किए थे तो हमारा टारगेट ऊपर की साइड में था और stoploss नीचे की साइड में था। लेकिन जब यहाँ पर हम पुट ऑप्शन को बाई किए हैं तो पुट ऑप्शन में हमारा stoploss जो होता है वो ऊपर की साइड हो जाता है। यहाँ पर देखिए ये जो रेड वाला शिखर है, ठीक है, रेड वाला जो पट्टी है, ये कॉल ऑप्शन में नीचे की साइड में था, लेकिन पुट ऑप्शन में ये ऊपर की साइड हो गया। तो इसको भी ना हमें एडजस्ट करना होगा, क्योंकि यहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशियो में देखोगे केवल वन है, तो इसको भी टू करना होगा, यानी कि मेरा जो stoploss है ना उसके दो गुना बड़ा हमारा टारगेट होना चाहिए। तो इसको सबसे पहले हम भाई अभी लैपटॉप से इसको मिनिमाइज करेंगे, सही करेंगे, यहाँ पर रिस्क रिवार्ड रेशियो में टू करेंगे, ठीक है। तो टू करने के लिए अब हमें क्या करना होगा, कॉल ऑप्शन में हम ऊपर वाले को बढ़ाते थे, लेकिन पुट ऑप्शन में हमारा टारगेट नीचे की साइड में है, क्योंकि मार्केट नीचे गिरेगा तब प्रॉफिट होगा, तो हम इस हरे वाले को नीचे की साइड में बढ़ाएंगे, ठीक है। तो एक बार लगाकर आपको दिखाते हैं। तो जैसे ये हो गया भैया हमारा short position, long position, sorry ये हो गया हमारा शॉर्ट पोजीशन। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से खींचकर थोड़ा सा इधर बढ़ा देंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो बढ़ा दिए, ये बाएं साइड में बढ़ गया है। अब यहाँ पर टच करके दिखाते हैं। तो कैंडल स्टिक को देखकर अगर हम stoploss लगाते तो कैंडल स्टिक को देखकर यहाँ पर हमारे stoploss था, और अगर हम इस शॉर्ट पोजीशन को देखकर लगाएंगे तो हमारा stoploss यहीं तक होगा, इसके थोड़ा ऊपर तक कैंडल स्टिक बोल रहा था, लेकिन ये जो हमारा लॉन्ग शॉर्ट पोजीशन है, शॉर्ट पोजीशन यहीं तक बता रहे कि आपका stoploss यहीं तक होगा, वहाँ तक नहीं होगा। तो दो तरीके से यहाँ पर stoploss और टारगेट लगाना बता रहा हूँ। अब हमें क्या करना है, रिस्क रिवार्ड रेशियो को थोड़ा बढ़ाना है, ठीक है, टू करना है। तो बढ़ाने के लिए यहाँ पर हम नीचे इसको खींच, यहाँ से भैया ऐसे दाब कर हम इसको नीचे खींचेंगे। आजा भाई नीचे, आजा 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 मेरे राजा। भैया गाना गाना बहुत ज़रूरी है और गाना कैसे लगा ये भी कमेंट में बताइएगा आप लोग। अब यहाँ पर देखिए आप लोग, यहाँ पर जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है हमारा टू पॉइंट जीरो वन हो गया है, यानी कि टू ही मान लीजिए, ठीक है, दो ही है भैया, थोड़ा सा बढ़ गया, एक आध पॉइंट इधर उधर से कोई मतलब। तो यहाँ पर हमारा जो रिस्क रिवार्ड रेशियो है देख सकते हो लग गया है। अब क्या हुआ है, हमारा जो stoploss है उसका बिल्डिंग छोटा सा दिखाई दे रहा है और जो हमारा टारगेट है ये बड़ा सा दिखाई दे रहा है। पहले कॉल ऑप्शन में क्या था, ये ग्रीन वाला ऊपर की साइड में बड़ा था, लेकिन पुट ऑप्शन में ग्रीन वाला नीचे की साइड में बड़ा हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये शॉर्ट पोजीशन क्या कर रहा है, अगर भैया यहाँ पर हम बाई किए होते ना इस कैंडल स्टिक में, यहाँ पर जहाँ पर ये सिग्नल दिया है, तो अगर हम यहाँ पर बाई करते तो हमारा stoploss यहाँ तक होता और जो हमारा टारगेट होता ना वो यहाँ तक होता। तो हमारा टारगेट हमें कब मिलता, क्या हमारा stoploss हिट हुआ है कि नहीं हुआ है? क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि भैया हम सही जगह पर बाई किए हैं। जब ये इंडिकेटर सिग्नल दिया है ना तब हम बाई किए हैं, और इंडिकेटर तभी सिग्नल देता है जब इसको कंफर्मेशन होता है कि हाँ मार्केट जाएगा आपके डायरेक्शन। तो यहाँ पर भैया ये सिग्नल दिया और ये बताया कि stoploss यहाँ पर होगा। तो stoploss यहाँ पर कई कोई कैंडल अभी हिट किया है, नहीं किया है। क्यों? क्योंकि ये इंडिकेटर सिग्नल दिया है। और इस इंडिकेटर की जो स्ट्रेटजी है भैया, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप लोग चेकआउट जरूर कर लें या फिर चैनल पर सीधे जाकर आप लोग ढूंढ कर देख सकते हो, ठीक है। और देखो यहाँ पर हमारा टारगेट हमें कब मिला, यहाँ से मार्केट नीचे आता रहा, नीचे आता रहा, जहाँ पर हमने बाई किया था तीसरे कैंडल स्टिक में आकर हमारा टारगेट यहाँ पर फाइनली मिल गया है। और यहाँ पर देखिए जैसे ही हमारा टारगेट मिला है ना, थोड़ा सा मार्केट और नीचे आकर फिर ऊपर चला गया और फिर ऊपर चला गया, फिर ऊपर चला गया और फिर यहाँ पर धीरे धीरे साइडवेज हो गया है, धीरे धीरे साइडवेज हो गया है। और आखिरकार यहाँ पर आते आते फिर यहाँ पर आता तो हमारा जो stoploss था वो हिट हो जाता। लेकिन हमारा टारगेट क्या हुआ है, इधर देखो पहले ही बुक हो गया है, पहले ही यहाँ पर बुक हो गया। तो यहाँ पर जब हमारा टारगेट बुक हो गया, हमें प्रॉफिट मिल गया, तो हम मार्केट से बाहर निकल जाएंगे। और फिर हम एंट्री कब करेंगे, जब अच्छी जगह पर, सही जगह पर ये हमें फिर से एंट्री देगा, तो वहाँ पर हम सही जगह पर बाई करेंगे। तो I hope आपको अभी टारगेट लगाना और stoploss लगाना पता चल गया होगा और सही जगह पर एंट्री करना और एग्जिट करना भी पता चल गया होगा। एक बार सही समझिए, जैसे भैया हम एंट्री कहाँ पर करते सही जगह पर, जब कैंडल स्टिक में जब ये इंडिकेटर सिग्नल देता तो वहाँ पर हम बाई कर लेते। जैसे यहाँ पर सिग्नल दिया है तो यहाँ पर हम बाई कर लेते, ठीक है। ये हो गया हमारा सही एंट्री। और एग्जिट कब करते, तो जो ये हमारा शॉर्ट पोजीशन है, शॉर्ट पोजीशन जहाँ पर है टारगेट हमारा मिल गया, तो यहाँ से टारगेट मिलने के बाद में हम एग्जिट कर गए। तो सही से हमारा एंट्री भी हुआ, सही से एग्जिट भी हो गया और सही से हमारा यहाँ पर stoploss भी लग गया और सही से हमारा टारगेट भी मिल गया। तो आज का भैया ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा ना, ये भी कमेंट बॉक्स में बताना। और हाँ, अगर आप लोग option trading सीखना चाहते हो, option trading सीख कर पैसे कमाना चाहते हो ना, तो आपको एक फ्री डीमेट अकाउंट का लिंक चाहिए होगा। फ्री में डीमेट अकाउंट खोलना होगा जिसमें आप ट्रेड करोगे ना, तो आ, कुछ बेस्ट डीमेट अकाउंट के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, जिसमें मैं ट्रेड करता हूँ उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आप जाकर बिल्कुल फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हैं एंड उसमें ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। और हाँ, मिलते हैं भैया नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।